विद्यार्थियों, तो चलिए आज आपके लिए लेकर के आए हैं बारहवीं कक्षा के जीव विज्ञान। इसमें देखिए आपका पूरा जीव विज्ञान में टोटल ग्यारहवा और बारहवा मिला दिया जाए तो टोटल दस इकाई में बांटा गया है, जिससे अध्ययन में सुविधा होती है। और कुल लेसन देखा जाए तो बाबू आपके बारहवा क्लास में बारह लेसन दिया गया है। बारह लेसन में सबसे पहला लेसन जो आपका है jivo में जनन होता है। इसमें कोई बेसिक क्लास की बात नहीं होती, इसमें शुरुआत से ही चलते हैं, सब के सब समझ में आएगा। शुरुआत से देखते हैं। पहला चैप्टर आपका है jivo में जनन, और जैसे ही आपको लेसन लिखा हुआ है उससे आपको बात तो समझ में आ रहा होगा कि jivo में जनन यानी जनन क्या होता है, इसके बारे में पहले जानना है। ठीक है, तो देखिए जनन क्या होता है। जनन की बात करते हैं तो देखिए जनन होता है कि जीवों की वह क्षमता, जीवों की वह क्षमता जिसकी सहायता से कोई जीव अपने ही जैसा संतान उत्पन्न कर सकता है, उसे हम लोग जनन कहते हैं। कोई भी जीव का, मानव हो या किसी अन्य जाति का, वह गुण होता है जिससे वो अपने ही जैसा संतान उत्पन्न कर सकता है, उस क्षमता को ही हम लोग जनन कहते हैं। और जनन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अलैंगिक, दूसरा होता है लैंगिक। पहले इसको जानने से पहले एक क्वेश्चन और पूछता है कि आखिर जीवों में जनन आवश्यक क्यों होता है, जनन होता है जीवों में, वह क्यों आवश्यक होता है, जनन होना अनिवार्य क्यों होता है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन आपका है जनन जीवों में आवश्यक क्यों होता है। तो पहला आपका जो इसमें है, जनन जीवों में होता है जैव विकास करने के लिए। यानी पहले का जीव कैसा था आपको पता है, मानव कहीं देखा जाए तो मानव सबसे पहले कहा जाता है हमारे पूर्वज चिंपैंजी होते हैं, उससे पहले भी देखा जाए तो बंदर थे, और बंदर से धीमे धीमे विकास हुआ तो आज हम लोग मानव बन गए। ठीक है, तो यानी कहते हैं कि जनन होना आवश्यक है जैव विकास करने के लिए। दूसरा उसके अस्तित्व बचाने के लिए। अस्तित्व कहने का मतलब कि यदि जनन क्रिया संपन्न नहीं हो, सपोज मान लिया जाए कि आज हम लोग अभी हैं और हम लोग से एक नए प्रजाति जन्म नहीं ले तो मानव प्रजाति भी खत्म हो जाएगा। यानी जहाँ तक जंतु है वह जंतु से अगले प्रजाति का जन्म नहीं होता है तो वह जंतु की प्रजाति पूरा खत्म हो जाएगा। यानी अस्तित्व को बचाने के लिए भी जनन आवश्यक होता है। ठीक है, तो इसमें, इसमें दूसरा रीजन है अस्तित्व को बचाने के लिए। और थर्ड होता है नए नए गुण लक्षण उत्पन्न करने के लिए। जब भी नए नए जीव जन्म लेते हैं उसमें गुण लक्षण हूबहू सेम नहीं करता है, कुछ कुछ ना अलग अलग नए गुण लक्षण आते हैं, इसीलिए इसमें जनन आवश्यक होता है। तो तीन गुण आपको आवश्यक है। यदि आपसे कहा जाए क्वेश्चन कि जनन क्यों आवश्यक होता है, तो तीन शर्त इसमें है। पहला, जैव विकास करने के लिए, नंबर टू, अस्तित्व को बचाने के लिए, और गुण लक्षण नए नए उत्पन्न करने के लिए। ठीक है, तो फिर से देखते हैं जनन किसे कहते हैं, बता देते हैं। <clears throat> कहते हैं जीवों की वह क्षमता जिसकी सहायता से कोई भी जीव अपने ही जैसा संतान उत्पन्न कर सकता है उसे जनन कहते हैं। ठीक है, जनन जीवों में आवश्यक क्यों होता है, तो उसके लिए निम्नलिखित तीन कारण हैं। पहला कारण है जैव विकास करने के लिए, नंबर टू अस्तित्व को बचाए रखने के लिए, थर्ड नए नए गुण लक्षण उत्पन्न करने के लिए। ठीक है, और अब आते हैं जनन मुख्यतः के प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं बाबू, एक होते हैं अलैंगिक, दूसरा होता है लैंगिक। ठीक है, अब दोनों की परिभाषा क्या होता है, तो कहते हैं देखिए इसमें कहते हैं कि जीवों की वह क्षमता या बोले जनन की वह क्रिया जनन की वह क्रिया जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक भाग नहीं लेते हैं, जिसमें दो प्रजाति होते हैं, एक नर होते हैं एक मादा होते हैं, सभी जीवों में ऐसा देखे जाते हैं। तो जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक भाग नहीं लेते हैं, यानी उसमें नर युग्मक मादा युग्मक नहीं दिखाई देता है, खुद से ही एक नए जीव बनता है। जैसे किसी पौधा का नाम लेते हैं, आम के पौधा हो, किसी नीम का पौधा हो, उस पौधे में देखते हैं किसी नर प्रजाति और मादा प्रजाति ऐसा नहीं होते हैं। न कि ऐसा कभी देखें कि दो प्रजाति के बीच शादी हो रहा है पेड़ पौधे में, ऐसा कभी नहीं होता, उसमें नर मादा नहीं होते। तो इसमें नर मादा भाग नहीं लेते हैं, वह जनन कैसा होता है, अलैंगिक। और जिस जनन के पश्चात नर और मादा भाग लेते हैं उस जनन को हम लोग लैंगिक जनन कहते हैं, ठीक है। और इसमें नर और मादा के मिलने के पश्चात नए युग्मनज नहीं बनते हैं। युग्मनज जिसको हम लोग बोलते हैं जाइगोट, नर और मादा के मिलने के पश्चात नए युग्मनज निर्माण नहीं होता है, लेकिन इसमें क्या होता है कि युग्मनज बनता है सर, युग्मनज यानी जाइगोट कहा जाता है, ठीक है। नर और मादा के मिलने के पश्चात नए युग्मनज निर्माण होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लैंगिक जनन कहते हैं, ठीक है। और कहा जाता है कि इसमें हमेशा एक ही जीव से नए जीव बनता है, किसमें, अलैंगिक जीव में। और जिसमें दो जीव से नए जीव बनते हैं वह जनन कैसा होता है, लैंगिक होता है। जिसको इंग्लिश में कहा जाता है, इसको बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और इसको बोलते हैं अनसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। यह केवल रिप्रोडक्शन होता है इंग्लिश में, इसको बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और यह होता है अनसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। इंग्लिश में कहा जाए तब। फिर से ऐसा लाते हैं सर, आपसे क्वेश्चन बोले जनन के प्रकार के होता है, तो दो प्रकार के होता है, एक होता है अलैंगिक, एक होता है लैंगिक। और अलैंगिक कहते हैं कि जनन की वह क्रिया जिसमें नर युग्मक भाग नहीं लेते हैं, नर युग्मक के संयोग के पश्चात नए युग्मक नहीं बनता है। और अलैंगिक जनन के क्रिया में एक ही जीव से नए जीव बनते हैं, ठीक है। और इसमें क्या बोलना है, तो कहना है कि जनन की वह क्रिया जिसमें नर और जन मादा जनन, नर और मादा युग्मक भाग लेते हैं और नर युग्मक और मादा युग्मक का भाग लेने के पश्चात संयोग के पश्चात नए युग्मनज बनता है, ठीक है। और इसमें कहना है और कि इसमें दो जीव से एक नए जीव की उत्पत्ति होती है, ठीक है। तो परिभाषा कंप्लीट हो गया। अब देखिए बाबू, दोनों में अंतर पूछ देता है, पूछता है कि अलैंगिक और लैंगिक में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। तो कई सारे इसमें अंतर देखा जाए तो परिभाषा ही होता है। पहले इसको हम अपने तरीके से बता देते हैं, लिखने का तरीका भी बता देंगे। देखिए इसमें दोनों में अंतर बताता है, पूछता है कि अलैंगिक जनन और लैंगिक में अंतर स्पष्ट करें। इसको जानने से पहले एक और क्वेश्चन जान लेते हैं पहले कि क्लोन क्या होता है। क्लोन जिसको पुंजक कहा जाता है, पुंजक, एकल पुंजक, इंग्लिश में बोलते हैं क्लोन। क्लोन किसे कहा जाता है, तो कहते ना है कि यदि कोई भी जीव, कोई जीव उससे जो जन्म लेते हैं वह जीव देखा जाए तो वह आनुवांशिकी या अकारकी रूप से समान दिखाई पड़े। जब कोई भी जीव आनुवांशिकी और अकारकी रूप से एकदम हूबहू दिखाई देता है उसको हम क्लोन कहते हैं। जैसे देखिए, कभी आम के पौधा से आम बने, क्या लगता है कि दोनों में असमानताएं देखी जाती है? लेकिन किसी मानव प्रजाति में देखिए, यदि उसके बच्चे जन्म लेते हैं तो उस मानव प्रजाति से कुछ न कुछ रंग रूप में अलग दिखाई देते हैं, तो वो क्लोन नहीं कहलाएगा। जिसमें हूबहू दिखाई देगा वही क्लोन कहलाता है। तो क्लोन आप समझ सकते हैं कि कहाँ बनता होगा, अलैंगिक बनता होगा। कभी लैंगिक जनन में क्लोन का निर्माण नहीं होता है। तो देखिए इसमें आते हैं, अंतर समझ लेते हैं। पहला अंतर है बाबू कि इसमें नर मादा भाग नहीं लेते हैं, नर मादा भाग नहीं लेते हैं, एक भाग लेते हैं। इसमें नर मादा के मिलने के पश्चात युग्मनज का निर्माण नहीं होता है, जिसको जाइगोट कहते हैं, निर्माण नहीं होता है। इसमें निर्माण होता है, ठीक है। दो अंतर हो गया, पहला इसमें नर मादा भाग नहीं लेते हैं, इसमें नर मादा भाग लेते हैं। नंबर टू अंतर हो गया, इसमें नर मादा के मिलने के पश्चात युग्मनज निर्माण होता है, नहीं होता है, इसमें होता है, ठीक है। तीसरा देखते हैं बाबू, इसमें क्लोन का विकास होता है, क्लोन यानी हूबहू जीव बनते हैं, इसमें क्लोन का विकास नहीं होता है, क्लोन नहीं बनता है। किसमें नहीं बनता है? लैंगिक में नहीं बनता है, ठीक है। और देखा जाए चौथा में, तो इसमें कह सकते हैं कि यह जो जनन होता है वो बहुत तेजी से होता है, इसमें कोई निश्चित अवधि नहीं होती है, इसमें गति बहुत तेज होता है। यानी किसी वृक्ष से, किसी पौधे से नए पौधे बनाना हो तो कई तरीके से बनता है, केवल बीज से ही बने कोई निश्चित नहीं है। बीज से ही बनता है, उसके तने से भी बनता है, शाखाएं से भी बनता है। तो किसी पेड़ पौधे में इसकी गति बहुत तेज होती है। लेकिन यदि किसी जाति जंतु में देखा जाए तो उसकी एक निश्चित अवधि होती है। मानव प्रजाति में देखें तो नाइन मंथ होता है। ऐसे कई सारे जंतुओं में सब में एक जन्म लेने का नियमित अवधि होता है, एक निश्चित समय होता है। तो इसकी गति बहुत काफ़ी स्लो होता है बाबू, लेकिन इसका गति बहुत तेज़ी से होता है। यानी कि लैंगिक जनन धीमी होती है और यह क्या होता है, तेज़ी से होता है, ठीक है। और इसमें देखे जाते हैं तो यह अधिकांशतः सभी में देखें तो यह सूक्ष्म जीवों में देखे जाते हैं, अधिकांशतः सूक्ष्म जीवों में देखे जाते हैं, ठीक है, लैंगिक में। और यह छोटे और बड़े जीव दोनों में देखे जाते हैं। छोटे जीव में देखना भी संभव है और बड़े जीव में देखना संभव है। कौन सी घटना? लैंगिक जनन, ठीक है। लेकिन ऐसे जो हम बांट दिए ना, ऐसे लिखना नहीं है, लिखना है वो तरीका बताते हैं, फिर थोड़ा सा फिर से पहले सुन लेते हैं क्या क्या अंतर होता है। देखिए अंतर बताएं कि दोनों में अंतर स्पष्ट करना है तो परिभाषा ही इसमें आधा तो हो जाता है। पहला बताना है कि न जिस या इसमें बोलना है अलैंगिक जनन में नर और मादा भाग नहीं लेते हैं, इसमें भाग लेते हैं, किसमें? लैंगिक में। इसमें नर माता के मिलने के पश्चात युग्मनज निर्माण नहीं होता है और लैंगिक में होता है, ठीक है। इसके क्रिया के पश्चात क्लोन का विकास होता है और इसमें नहीं होता है, यानी इसमें हुबहू जीव बनते हैं, इसमें हुबहू जीव नहीं बनते हैं। और इसमें देखा जाए अलैंगिक जनन की क्रिया बहुत तेज़ी से होती है, यानी देखते हो कई सारे पेड़ पौधे बन जाते हैं एक साथ, अनेकों पेड़ पौधे बनते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, यह गति बहुत धीमी होती है, ठीक है। इसमें देखें तो यह जनन हमेशा सूक्ष्म जीवों में संपन्न होते हैं <coughs> और यह, यह क्रिया छोटे और बड़े दोनों जीव में संपन्न होते हैं, ठीक है। तो इसमें और आगे बढ़ते हैं, लिखना कैसे से सुनिए, इसमें लिखना आपको है तो स्टार्ट करना है यहाँ से, कहेगा क्वेश्चन दिया जाएगा अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर स्पष्ट करें, तो बताना है नीचे से अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर निम्नलिखित है, लिख करके ऐसे बंटवारा नहीं करना, ये बच्चे का नियम था। अब आप बड़े हो गए, I.sc. में चलाएं तो थोड़ा सा नियम तरीका से लिखना है। पहला अंतर में लिखना है कि अलैंगिक जनन में नर और मादा भाग नहीं लेते हैं, जबकि लगाना है यहाँ, जबकि लैंगिक जनन में नर और मादा भाग लेते हैं, ठीक है, पहला अंतर हो गया। नंबर टू में लिखेंगे अलैंगिक जनन में नर और मादा के भाग लेने के पश्चात युग्मक का निर्माण नहीं होता है, जबकि इसमें नर और मादा के भाग लेने के पश्चात युग्मक का निर्माण होता है, ठीक है। जबकि लगाना है, जबकि अंतर बंटवारा नहीं करना है। इसमें बोलना है अलैंगिक जनन के पश्चात क्लोन का विकास होता है, जबकि लैंगिक जनन के पश्चात क्लोन का निर्माण नहीं होता है। फिर आगे बोलना है अलैंगिक जनन की गति बहुत तेजी से होता है और इसका गति बहुत धीमी होती है। फिर आगे बोलना है सबसे लास्ट में अलैंगिक जनन प्रायतः सूक्ष्म जीवों में देखे जाते हैं, जबकि लैंगिक जनन छोटे और बड़े दोनों जीवों में देखे जाते हैं, ठीक है। इसका अंतर पूरा स्पष्ट हो गया सर, पूरा यहाँ से यहाँ तक एक बार फिर हाल ही बोल देते हैं, सुन लीजिए, उसके बाद आप ध्यान दीजिए। देखिए क्वेश्चन था पहले कि जनन से आप क्या समझते हैं, बताना जनन क्या होता है, तो बताया कि जनन जीवों की वह क्षमता होती है जिसकी सहायता से कोई जीव अपने ही जैसा संतान उत्पन्न कर सकता है, ठीक है। जनन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं अलैंगिक, दूसरा होता है लैंगिक, ठीक है। इसमें बताया कि जनन की वह क्रिया जिसमें नर मादा भाग नहीं लेते हैं और उसके मिलने के पश्चात युग्मक के विकास नहीं होता है, और अलैंगिक जनन से हमेशा एक ही जीव से नए जीव बनते हैं। इसमें लिखना है, इसमें बताया कि जनन की वह क्रिया जिसमें नर और मादा भाग लेते हैं और दोनों को मिलने के पश्चात युग्मनज का विकास होता है, ठीक है। और इसमें दो जीव से एक जीव बनते हैं। फिर यहाँ से क्वेश्चन आओ था कि जनन जीवों में आवश्यक क्यों होता है, तो आवश्यक क्यों होता है तो बताइए, इसके लिए लिखना नीचे से जनन जीवों में आवश्यक है, इसके निम्नलिखित कारण है। पहला लिखिएगा कि जैव विकास करने के लिए, नंबर टू लिखना है अस्तित्व को बचाए रखने के लिए, और तीसरा नए नए गुण लक्षण उत्पन्न करने के लिए, ठीक है।
ये आपका पूरा जन्म तक हो गया सर। इसमें थोड़ा सा आगे आगे बढ़ते हैं तो एक क्वेश्चन आपसे बाबा पूछता है वो कि जीवन काल क्या होता है। जीवन काल जीवन अवधि के नाम से बोल देगा, लाइफ स्पैन, टाइम पीरियड, ये सब ऐसे नाम दे देता है इसका। जीवन काल, जीवन अवधि, लाइफ स्पैन, टाइम पीरियड, ये आदि के नाम से पूछेगा कि आप क्या समझते हैं। तो देखिए बहुत हल्का है जीवन काल। जीवन काल कहते ना है कि जब भी किसी जीव का बात करें तो जब भी जन्म लेता है और जन्म लेने के पश्चात अपने से प्राकृतिक मृत्यु घटना घटती है, यानी कहने का मतलब कि ऐसा नहीं कि कोई जीव जन्म लिया और जन्म लेने के पश्चात जाके किसी ट्रक के अंदर जाकर बैठ गया और तब मर जाए और उसको जीवन अवधि कहेंगे, तो उसको कोई हो सकता है आज जन्म लिया कल जाकर मर सकता है, तो उसको जीवन अवधि नहीं कहते हैं। जीवन अवधि का मतलब होता है कि जब भी कोई जीव जन्म लिया और प्राकृतिक मृत्यु यानी अपने से जाकर मरता है, यानी अपने से बूढ़ा हो गया और तब मरता है, उस अवधि को ही हम लोग जीवन अवधि कहते हैं। परिभाषा फिर सुन लीजिए, किसी भी जीव का जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु के बीच की जो अवधि होता है उसी अवधि को हम जीवन काल या जीवन अवधि कहते हैं। ठीक है, इस पूरे जीवन काल को मुख्यतः चार भागों में बांटा गया है। एक होता है किशोरावस्था, किशोरावस्था, और इसमें इसको इंग्लिश में बोलते हैं जुवेलिटी, जुवेलिटी यानी किशोरावस्था होता है। नंबर टू होता है प्रजनन अवस्था, प्रजनन अवस्था होता है, और इसी को बोलते हैं रिप्रोडक्टिव फेज कहते हैं, रिप्रोडक्टिव फेज, रिप्रोडक्टिव फेज कहा जाता है। और थर्ड जो होता है बाबू, यह आपका होता है वृद्धावस्था, वृद्धावस्था कह सकते हैं, वृद्धावस्था, ठीक है। और आपका चौथा इसी को बोलते हैं ओल्ड फेज, ओल्ड फेज होता है। और सबसे लास्ट होता है यह होता है मृत अवस्था, मृत अवस्था होता है, ठीक है। इस चार फेज में <coughs> आपको पूरा बांट दिया गया है पूरा जीवन काल को। जितना भी जन्म लिया है जीव, जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु के बीच जितने भी जीवन काल होते हैं उस जीवन काल को चार भाग में बांट दिया गया है। पहला जो अवस्था होता है जुवेलिटी यानी कि उस अवस्था होता है। नंबर टू प्रजनन अवस्था जिसको हम लोग रिप्रोडक्टिव फेज कहते हैं। और उसके बाद थर्ड आपका है वृद्धावस्था जिसको हम लोग ओल्ड फेज कहते हैं। और उसके बाद जो देखा जाए यह मृत अवस्था होता है जिसको हम लोग डेथ फेज कहते हैं, डेथ फेज कहा जाता है, ठीक है। तीनों चारों के बारे में जान लेते हैं बाबू। तो देखिए ये तो बताए कि जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु के बीच जो अवधि होता है उसे जीवन काल कहते हैं, ठीक है। इसमें आते हैं सर, इसमें कहते हैं कि जीवन काल का वह अवस्था, जीवन काल का वह अवस्था जिसके अंतर्गत किसी भी जीव प्रजनन करने योग्य, यानी कि कह सकते हैं किसी भी जीव का लैंगिक रूप से परिपक्व होता है, यानी उसके नर युग्मक और मादा युग्मक परिपक्व अवस्था में पहुंचते हैं, उसे किशोरावस्था कहते हैं।
जीवन काल की वह अवस्था जिसमें कोई भी जीव लैंगिक रूप से परिपक्व होता है, यानी नर और मादा बनने के योग्य हो जाता है, तब उसे किशोरावस्था कहते हैं। ठीक है, इसमें कहते हैं जीवन काल की वह अवस्था जिस अवस्था के अंतर्गत कोई भी जीव प्रजनन करने योग्य हो जाता है, यानी उससे एक नए जीव का जन्म हो सकता है, उससे प्रजनन अवस्था कहते हैं। ठीक है, और यह आपका तीसरा है, इसमें कहते हैं कि जीवन काल की वह अवस्था जिसके अंतर्गत किसी भी जीव का कोशिका ऊतक या अंगतंत्र कार्य करने की क्षमता कम कर देता है। जैसे बुढ़ापे में आप देखते होंगे कि जितना ताकत बचपन में होगा, जितना ताकत, अ, यंग अवस्था में होगा, उतना बुढ़ापा में नहीं होता है। तो इसमें कहते हैं कि जीवन काल की वह अवस्था जिसके अंतर्गत किसी भी जीव का <coughs> कोशिका ऊतक या अंग तंत्र कार्य करने की क्षमता कम कर देता है, उसे वृद्धावस्था कहते हैं। और यह जो आपका है, इसमें कहते हैं कि किसी जीव का या किसी जीवन काल का वह अवस्था जिसके अंतर्गत उस जीव का कोशिका ऊतक या अंग तंत्र कार्य करने की क्षमता पूरा समाप्त कर देता है, यानी यहाँ पर तो मृत हो जाता है, कितना कोशिका ऊतक है सब काम करने के बंद कर देता है क्षमता, तो इसको क्या बोलते हैं, मृत अवस्था कहते हैं। देखिए फिर से बोलते हैं, इसमें सुनिएगा, बोलते हैं जीवन काल की वह अवस्था जिसके अंतर्गत किसी भी जीव का लैंगिक रूप से परिपक्व होता है, लैंगिक रूप से परिपक्व होता है, नर मादा युग्मक बनने के योग हो जाता है, उसे किशोरावस्था कहते हैं। इसमें कहते हैं कि जीवन काल की वह अवस्था जिसके अंतर्गत किसी भी जीव प्रजनन करने योग्य हो जाता है, उसे प्रजनन अवस्था कहते हैं। इसमें बोलेंगे जीवन काल की वह अवस्था जिसके अंतर्गत कोई भी जीव कोशिका ऊतक या अंग तंत्र की कार्य करने की क्षमता कम हो जाता है, उसे वृद्धावस्था कहते हैं। इसमें कहते हैं किसी भी जीव का, ए, जी, किसी भी जीवन काल की वह अवस्था जिसमें किसी जीव का कोशिका ऊतक या अंग तंत्र कार्य करने की क्षमता समाप्त कर देता है, उसका बोलते हैं मृत अवस्था कहते हैं। ठीक है, कुछ जीवों का आपसे इसमें जीवन काल पूछेगा, ठीक है, और जीवन काल पूछेगा तो जैसे कि देखिए तोता का उम्र लगभग 144 ईयर होता है, यानी 144 वर्ष वो जी सकता है, जी सकता है। वैसे ही तितली का 1 से 2 सप्ताह होता है। तो कुछ आपको इसमें से कुछ होते हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, स्क्रीन पर से स्क्रीनशॉट आप लेकर के उसके बाद आप उसको याद कर लीजिएगा। और इतना ही आज के लिए बाबू, फिर अगले वीडियो मिलते हैं। धन्यवाद।